तो देश के सबसे बड़े राज्य उत्तर प्रदेश को नए DGP मिले हैं mukul goyal जी, और आज हमारे सामने हैं mukul goyal जी और उनसे बातचीत करेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया आपका वक्त देने के लिए मुकुल साहब। सर, आप जिस स्टेट के DGP बने हैं, बहुत सारे ऐसे देश हैं, खासतौर पर मैं पाकिस्तान का नाम लेता हूं सीधे, उसकी कुल आबादी से ज्यादा इस राज्य की आबादी है। 2020 के सेंसस के हिसाब से पाकिस्तान की आबादी करीब 20 करोड़ कुछ थी और यूपी की आबादी करीब 23-24 करोड़ हो गई है। तो इतने बड़े राज्य के एक DGP होने के नाते, एक तो पहले आपको बहुत बहुत बधाई और दूसरा आपके सामने क्या चैलेंजेस और चुनौतियां हैं।
उत्तर प्रदेश, जैसा आपने कहा कि सबसे की जनसंख्या के हिसाब से बहुत बड़ा है और उसके कारण बहुत सी समस्याएं जो क्राइम फ्रंट में है वो बढ़ती हैं। ज़्यादातर रूरल क्षेत्र में लोग बसते हैं और वहाँ पर ज़मीन जायदाद के, खेत की मेड़ के छोटे-छोटे झगड़े होते हैं और इसमें जो ये झगड़े कई बार बड़ी दुश्मनियों में बदल जाती हैं, जिसके कारण हत्या की घटनाएं जो ज़मीन के कारण होती है वो काफ़ी होती हैं ग्रामीण परिवेश में। उसके अलावा जो और बॉडी ऑफेंसेस हैं, महिलाओं के खिलाफ अपराध वो भी रहता है, अनुसूचित जाति जनजाति उनके खिलाफ भी अपराध होता है। लेकिन जो आपका मूल प्रश्न था कि क्या चुनौतियां हैं, जो मेरा मानना है आने वाले दिनों में जो मुख्य चुनौती जो उभर रही है इस प्रदेश में वो साइबर क्राइम की है। साइबर क्राइम से हर व्यक्ति पीड़ित किसी न किसी ढंग से हो सकता है और इसमें जो नुकसान भी होने की संभावना होती है मॉनिटरली, वो उसका अमाउंट बहुत ज़्यादा हो सकता है। कई बार आपको पता भी नहीं चलेगा कि आप इसका क्राइम का शिकार हो गए हैं। इसके बारे में पब्लिक में भी अवेयरनेस बहुत कम है और साथ ही में जो हमारे पुलिसकर्मी हैं, जो हमारे विवेचक हैं, वो भी उतने शायद अभी ट्रेंड नहीं है।
आप आईआईटी से हैं, दिल्ली से, आपने इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग की, उसके बाद आप आईपीएस बने। जिस बात की आपने अभी की कि जो चैलेंजेस हैं साइबर क्राइम को, जिस तरीके से बहुत सारी चीजें बदली है क्राइम के, आप, आप बहुत सारे डिस्ट्रिक्ट में भी रहे अलग-अलग, आपने एक बतौर एसपी एसएसपी भी काम किया था उस वक्त में और अब में एक फर्क जो टेक्नोलॉजी और ये साइबर क्राइम जैसी चुनौतियां हैं, तो दोनों पहलू हैं इसके साथ। एक ये है कि आप चाहे वो कैमरे हो, सीसीटीवी फुटेज हो या फिर डीएनए हो, बाकी चीजें हो जिससे आप केस को सॉल्व कर सकते हैं, ऐसे मामले में एक तो ये पुलिस को फायदा है, नंबर टू जो आपने बताया कि पुलिस खुद ट्रेंड नहीं है ऐसे केसेस को हैंडल करने के लिए, और ये एक बड़ी चुनौती है, खासतौर पर सिटी को छोड़ दें छोटी छोटी जगहों पे, तो उसको कैसे हैंडल करेंगे आप सब?
इसमें देखिए दोनों, जैसे हर क्राइम को हम टैकल करते हैं, एक तो कोशिश यही होती है जो कन्वेंशनल क्राइम में भी कि उसको होने ही ना दिया जाए, प्रिवेंटिव एक्शंस लिए जाए, जिसमें पेट्रोलिंग वगैरह की की जाती है या कोई जो चिन्हित गुंडे होते हैं उन पर निगरानी की जाती है, हिस्ट्री शीटर्स की निगरानी की जाती है, वांछित अभियुक्तों की गिरफ्तारी की जाती है। तमाम तरीके हैं जिससे कि हम कन्वेंशनल क्राइम को प्रिवेंट करने की कोशिश करते हैं, जिसके बावजूद वो होते हैं, लेकिन कुछ हद तक प्रिवेंशन होता है। इसी तरह से साइबर क्राइम को भी प्रिवेंट करने की कोशिश हम लोग करेंगे, जिसमें मेनली जनता को अवेयर करना। और ये इसमें चूंकि बहुत से विभाग जुड़े हुए हैं, खासतौर पे जो बैंकिंग प्रणाली है जिस जो सभी लोग इस्तेमाल कर रहे हैं, और आजकल डिजिटल इंडिया के जोर में पेमेंट्स भी, पेमेंट गेटवेज बहुत आ गए हैं, और हर छोटे से छोटा व्यक्ति भी अब मोबाइल उसके पास है और वो अपना डिजिटल पेमेंट कर रहा है। तो जब इतने बड़ी संख्या में लोग इस तरह के उपकरणों का इस्तेमाल कर रहे हैं, इस टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल कर रहे हैं, तो साइबर क्राइम के लिए उतना एक्सपोज हो जाते हैं। तो उसी संख्या में ये बढ़ रहा है क्राइम, आगे भी बढ़ेगा। हमारे खुद के पुलिसकर्मी वो भी इसमें एक, एक विक्टिम्स भी हैं, क्योंकि उन वो लोग भी इस क्राइम के विक्टिम्स हैं। तो इसलिए एक, एक तो विक्टिम्स को एजुकेट करना कि वो अपने को बचा के रखें, और इसके अलावा जो हमारे खुद के पुलिसकर्मी हैं उसको उचित ट्रेनिंग दी जाए। जब मैं, जैसे आपने कहा, विगत कई करीब तीस साल से मैं इस पुलिस विभाग में हूँ, और पहले तो कंप्यूटर्स के ना जब आए थे शुरू में बहुत घबराहट सबको होती थी कि भाई कंप्यूटर क्या चीज़ है, लेकिन धीरे धीरे अब मैं एक, अभी जब मैं लौटा हूँ प्रदेश का डीजी बन के, तो पिछले पाँच सालों में ही मैं बहुत चेंजेस देख रहा हूँ। शुरुआत तो टेक्नोलॉजी के यूज़ की काफ़ी हो चुकी थी, लेकिन अब काफ़ी लोग जो हमारे विवेचक हैं वो भी इसमें धीरे धीरे पारंगत हो रहे हैं।
जिस तरीके से जैसे बात हो रही कि कोरोना के दो वेव आए, थर्ड वेव भी आ सकता है, उसको लेके एक तैयारी हो रही है, उसी तरीके से जब ये पता है हम लोगों को कि आने वाला ये टाइम जो है बहुत चैलेंजिंग है साइबर क्राइम को लेकर, तो उसकी एक ये पूरी तैयारी, इसी से जुड़ा हुआ सवाल ये है, बहुत सारे ऐसे क्राइम हैं जो जैसे सीसीटीवी कैमरे सॉल्व कर देते हैं आजकल, जितने सेंसेशनल केसेस हैं, लेकिन अगर हम देखें तो क्या उस तादाद में वो इंफ्रास्ट्रक्चर है जो हर जगह पे इस तरह से सीसीटीवी जो यूरोप में बाकी जगह जैसे काम होता है?
नहीं, देखिए शुरुआत तो हुई है, हम यूरोप से तो कंपेयर नहीं कर सकते, लेकिन अब इस समय हमारे कई बड़े शहरों में सीसीटीवी लगे हुए हैं। आजकल जो प्राइवेट लोग हैं वो भी अपने अपने अनुष्ठानों में सीसीटीवी का प्रयोग करते हैं सब जगह। तो उनके भी जो सीसीटीवी में जो फुटेज है उसको भी हम लोग इस्तेमाल करते हैं पुलिस जब ये है। और अगर लखनऊ की बात की जाए तो यहाँ पर हर चौराहे पे और सीसीटीवी कवरेज है। और इसी तरह और भी नोएडा को हम ले लें और कई जगह को ले लें तो इसमें सीसीटीवी कवरेज की जा रही है।
सर, एक ज़माना था जब पुलिस सड़क पे प्रेजेंस माना जाता था कि लॉ एंड ऑर्डर के लिए ज़रूरी है। अब बदलते टेक्नोलॉजी में ये है कि ये जो सारी चीज़ें आएंगी तो शायद पुलिस फोर्स की एक बड़ी तादाद दफ्तर में बैठ के काम करेगी, क्योंकि वो कहीं से भी मॉनिटर कर सकती है। आपको लगता है पुलिसिंग में आने वाले वक्त में न सिर्फ यूपी में बल्कि पूरे देश में इस तरह के बदलाव होंगे?
जी बिल्कुल ठीक कहा आपने, ये एक संख्या कम होगी पुलिस वालों की, लेकिन मेरा अभी भी ये मानना है कि हमारा जो देश है ये अभी भी उतना एडवांस नहीं है। हमारे यहाँ ऐसी स्थिति आने में बहुत वक्त लगेगा अभी, जब तक हमारे मतलब 50% के आसपास लोग अभी भी अनपढ़ है, हमारे ग्रामीण परिवेश में है, वो टेक्नोलॉजी से वाकई में दूर है। तो ये स्थिति हम एटलीस्ट मैं तो कम से कम अगले 20 साल तक नहीं एनविसाज कर सकता कि चौराहे पे हमारे सिपाही नहीं होंगे, क्योंकि उनके वहाँ प्रेजेंस से ही बहुत कुछ जो रूल ऑफ लॉ है वर्दी को देख के ही हमारे यहाँ अभी भी लागू होता है। क्योंकि आपने आप दिल्ली में रहते हैं, मैं भी दिल्ली में रहा हूँ, और अगर वहाँ पे कभी ट्रैफिक का सिपाही नहीं है और ट्रैफिक लोग लाल बत्ती तोड़ते हैं, तोड़ते हैं, मतलब ऐसा नहीं है कि बिल्कुल कानून का पालन हो रहा है। तो बेसिक कुछ इंडियंस के उसमें भी है कि थोड़ा सा हम लोग कानून को तोड़ने की कोशिश करते हैं इंडिया में। बाहर जाके तो हम बहुत कानून के सबसे बड़े पालनकर्ता हम ही हो जाते हैं, लेकिन अपने देश में हम थोड़ा, क्योंकि आज़ाद मुल्क है तो इसलिए ये लिबर्टीज हम लेते हैं। तो दोनों का एक तरह से एक कॉम्बिनेशन रहेगा। टेक्नोलॉजी को हमें एम्ब्रेस करना पड़ेगा, लेकिन साथ साथ हमें जो पब्लिक से इंटरेक्शन है वो बढ़ाना, मतलब उसको जारी रखना पड़ेगा। उसको चाहे वो चौराहे पे हो, चाहे दफ्तर में बैठ के फरियादी हैं उनसे मिलना, ये सब अपनी जगह।
सर, लास्ट डेढ़ साल से 2020 से एक पूरी दुनिया ने झेला कोरोना को। इस कोरोना ने जिंदगी जीने का पूरा तरीका बदल दिया। पुलिसिंग पे इसका क्या असर पड़ा? क्योंकि कोरोना वो चीज थी जिससे पुलिस का कायदे से देखा जाए तो उन चीजों में कोई रोल नहीं था, लेकिन चीजें ऐसी बदली कि पुलिस का भी फंक्शन, वर्क स्टाइल और दूसरी जगह जैसे मजदूर से लेके बाकी क्वारंटीन और पता नहीं क्या क्या, तो पुलिसिंग को कैसे प्रभावित किया कोरोना ने?
किसी डिजास्टर में फर्स्ट रिस्पॉन्डर तो पुलिस ही है, अब हमारे यहाँ भी कोई बाढ़ आ जाती है कभी, या कोई मान लीजिए कोई अर्थक्वेक आ गया, कोई बिल्डिंग गिर गई, कहीं आग लग गई, तो सबसे पहले हमारा तो ये रहता है थाने वाले पहुंचे कि नहीं पहुंचे, तो उनको वहां पहुंचना ही पड़ेगा। तो ये भी एक डिजास्टर, बहुत बड़ा डिजास्टर था मेरे ख्याल से, पिछले कई साल, सौ साल में इससे बड़ा डिजास्टर नहीं हो सकता। अभी चल ही रहा। पुलिस को इसमें अच्छी अपॉर्चुनिटी मिली लोगों को की मदद करने की, क्योंकि पुलिस पे आमतौर पे यही एक आरोप भी रहता है कि एक ये दमन करते हैं, क्योंकि हमारा रोल कुछ इस तरह का है कि हम, हमारा प्यूनिटिव रोल है। कोई भी व्यक्ति कानून तोड़ेगा तो हमें उसको उसके खिलाफ कार, कार्रवाई करनी पड़ती है। तो एक हमारा जो ये रोल है, एक जो भी पब्लिक के खिलाफ है एक तरीके से, क्योंकि पब्लिक समझती है कि हमें ये काम नहीं करने करने दे रहे हैं या व्हाटएवर। ये जो डिजास्टर्स में जो रोल होता है, ये पुलिस के पास एक अच्छा मौका होता है, अपॉर्चुनिटी होती है कि अपना एक मानवीय पहलू भी दिखाए। और इसमें पूरे देश की पुलिस ने बिल्कुल फ्रंट लाइन पर रहते हुए बहुत ही अच्छा काम किया। दूसरा, जो हमारी वर्किंग है वो भी कुछ सुधरी है। एक उसका अलग पहलू यह है कि कोरोना के समय पुलिस का दफ्तर तो लगातार ही चलता रहा। पुलिस तो ऐसा नहीं कि बात कि अपना काम बंद करके बैठ जाए, तो पुलिस का दफ्तर चलते रहे, लोग अपने अपने उसमें काम करते रहे। और ये जो टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल फिर इसमें शुरू हुआ, ऑनलाइन काम बहुत हुए। और मुझे ध्यान है कि जब पहले हम लोग, हमारे डी साहब जब होते थे, हम लोग जनपद में एसपी होते थे, तो एक मीटिंग बुलाई जाती थी तो पूरे प्रदेश के एसपी सब इकट्ठा होते थे लखनऊ में, और उसमें कितने तेल का व्यय होता था और समय का, मैन पावर, मैन आवर्स का बर्बादी होती थी। मतलब एक आदमी कोई एसपी आता था सहारनपुर से, तो यहाँ आके वापस जाने में मतलब तीन दिन तो जनपद से बाहर ही रहता था। और अभी मैं आया था और मैंने वीडियो कॉन्फ्रेंस से ही मात्र एक घंटे में अपना सारा काम नहीं निपट गया, कहीं पे कोई किसी को कोई दिक्कत नहीं हुई, हमें भी जो कहना था हमने कह दिया, सरकार का पैसा भी बचा कि नहीं तो लोग अपना परेशान रहते हैं, यहाँ इतना तेल फूंक रहे हैं आने में, और जनपद में अधिकारी मौजूद भी है, जनपद को भी कोई समस्या नहीं हुई।
सारा काम जूम मीटिंग में हो जाता कोरोना और लॉकडाउन की वजह से क्राइम में भी गिरावट आई, क्राइम रेट गिरे थे।
क्राइम में गिरावट है कोरोना में, चूंकि लोगों का निकलना कम हो गया तो वो सख्ती हो गई, कर्फ्यू लगे रहे काफ़ी टाइम में, तो क्राइम में गिरावट है। लेकिन उसका दूसरा पहलू ये है कि इसमें अनएम्प्लॉयमेंट भी बढ़ी है। अब उसमें जब यंग आदमी जब अनएम्प्लॉय होंगे तो फिर ये आगे आने वाले दिनों में हो सकता है क्राइम की तरह रुख करें। तो हमारी भी ये अपेक्षा है, मतलब हम लोग उसके लिए तैयारी कर भी रहे हैं कि छोटे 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 अपराध खासतौर पे चोरी के, जो प्रॉपर्टी ऑफेंसेस हैं वो बढ़ सकते हैं आगे।
सर, पुलिस का काम है क्रिमिनल को पकड़ना और जेल पहुंचाना। जेल प्रशासन और जेल को देखने वाले लोग अलग होते हैं। कई सारे ऐसे लोग हैं जो हमारे विदेश में इस वक्त बैठे हुए हैं, जिनको भारत सरकार को अलग अलग एजेंसियां लाने की कोशिश कर रही हैं। एक तस्वीर सामने आती है जिसकी वजह से कहते हैं वो अड़चन आती है, वो ये कि हमारे यहाँ के जेल सिस्टम पे बड़े सवाल उठते हैं। जेल के अंदर कत्ल हो जाता है, जेल के अंदर गोलियां पहुंच जाती, मोबाइल पहुंच जाते हैं, और इसकी वजह से जो बाहर विदेश में बैठे हैं वो कोर्ट में दलील दे देते हैं कि हमारे हिंदुस्तान की जेल तो सुरक्षित नहीं है, तो आप हमें मत भेजिए। आपको लगता है कि हमारा जो जेल का पूरा सिस्टम है उसको सुधारने की जरूरत है, जो चीजें हो रही हैं वो फौरन रुकनी चाहिए?
देखिए, सुधार की तो हर जगह गुंजाइश है, व्यवस्थाएं बनी हुई हैं। आ, कुछ लोग हर जगह होते हैं जो इस व्यवस्था को ठीक से पालन नहीं करते हैं, उनके कारण समस्या आती है। ऐसे लोगों को चिन्हित करके हमें कार्रवाई करनी होगी। और अगेन मैं टेक्नोलॉजी पे जाता हूं, जहां टेक्नोलॉजी का समावेश होगा नॉर्मल वर्किंग में, वहां स्थिति अपने आप सुधरेगी। टेक्नोलॉजी के आने से बहुत कुछ पुलिस वर्किंग में सुधार आया है। जो अगर एक एग्जाम्पल मैं आपको देता हूं, जैसे कि केस डायरी का लिखना। केस डायरी में तो पहले पुराने जो सब इंस्पेक्टर वगैरह होते थे, जो विवेचक होते थे, वो अगर कभी कोई विवेचना में पहले एक लाइन ले रहे हैं, फिर दूसरी लाइन ले लेंगे, उसमें केस डायरीज भी गायब हो जाती थी, फट जाती थी, अपना कोई नया चालू कर दिया उसने। अब ये संभव नहीं है, अब ये सब ऑनलाइन हो रहा है। केस डायरीज भी हमारे जो पॉलनेट सिस्टम है उसको उसी पे लिखना है, कंप्यूटर पे ही लिखना है, और एक बार आपने जो लिख दिया आप उसको गायब नहीं कर सकते। तो इस तरह से पारदर्शिता आ रही है। तो इसी तरह से जेल में भी अब जो मुझे पता चला है कि टेक्नोलॉजी को का अधिक से अधिक इस्तेमाल अब करने का प्रयास हो रहा है, वहां भी सीसीटीवी कैमरे लग रहे हैं और इस टेक्नोलॉजी के आने से सुधार अवश्य आएगा।
आप एक आईआईटीएन हैं, इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग भी की है आपने, अब DGP हैं। एक व्यक्तिगत यह है कि आपकी अपनी राय एनकाउंटर को लेकर क्या, क्योंकि यूपी में बहुत सारे सवाल उठते हैं देश पर कि सबसे ज्यादा एनकाउंटर यूपी में होते हैं। आपकी अपनी राय क्या है सर एनकाउंटर को लेकर?
देखिए, मेरी राय यही कि हम ड्यूटी अपनी करते हैं और उस ड्यूटी के दौरान अगर कोई बदमाश पुलिस पे हमला करता है या गोली चलाता है, जो तो जो कानून में जो राइट टू प्राइवेट डिफेंस हमें दिया गया है उस पे हमें कार्रवाई करना चाहिए। हाँ, अगर इस तरह का है कि कोई बिल्कुल बदमाश को जो है कि जो जिसको सज़ा वहाँ पे हमें दिलानी चाहिए कोर्ट कोर्ट के माध्यम से, उसको हमें दिलानी चाहिए। और अगर वो हमें अदरवाइज हम पे अटैक नहीं कर रहा है तो फिर उसको मानने का कोई प्रश्न नहीं उठता।
यूपी पुलिस पर जैसे बाकी देश के पुलिस में भी होती है, अक्सर जो हमारा पूरा माहौल है, सिस्टम है, कभी पॉलिटिकल प्रेशर भी होता है, ये काम ऐसे करना, ये नहीं करना, आपके अपने तजुर्बे से?
देखिए, मुझे भी अब बहुत, मेरी भी लंबी नौकरी हो गई है।
करीब बत्तीस चौंतीस साल हो गए।
हाँ, मैं भी अब एक तरह से आखिरी पड़ाव पे हूँ अपने। आ, हम लोग इस सोसाइटी में रहते हैं, एक हमारा सिस्टम है, पॉलिटिकल सिस्टम है, चुने हुए हमारे प्रतिनिधि हैं जनता के। ये इसीलिए चुने जाते हैं कि जनता की बात हम तक पहुंचे, क्योंकि जनता का हर व्यक्ति हम तक नहीं पहुंच सकता। तो जनप्रतिनिधि है, उनको अपनी बात कहने का हक है, उनको कई चीजें पता चलती है जनता के माध्यम से, वो हमें कहते हैं। आपको ताज्जुब होगा या हो ना हो, मुझे जो मेरा एक्सपीरियंस यही कहता है कि जो पॉलिटिकल लोग कहते हैं उसमें से लगभग सत्तर परसेंट बातें सही निकलती। और कई बार ये बात भी है कि एक ही चीज में दो पॉलिटिकल लोग आ जाएं, दो अलग अलग बातें कहें, वो बात अलग है। तो पुलिस को सुनना चाहिए और जो कानून के हिसाब से जो सही बात है वो करना चाहिए।
सर एक चीज बस लास्ट, आपकी चुनौती और चैलेंजेस तो बता दिए, प्रायोरिटी क्या है आपकी? आपको लगता है कि आपके आने के बाद सबसे पहले मुझे ये सारी चीजें ठीक करनी चाहिए?
देखिए, अब उसको मैं, जैसे मैंने कहा, टेक्नोलॉजी का अधिक से अधिक लाना ये बहुत बड़ी प्रायोरिटी है। साइबर क्राइम को देखना वो बहुत बड़ी प्रायोरिटी है। लेकिन मेरा ये मानना, जैसे मैंने पहले भी कहा कि हम एक सर्विस हैं, पुलिस इज अ सर्विस, हम जनता के लिए हैं। मैंने अपने पहले संबोधन जो मैंने एसपी को कहा था उसमें भी यही कहा था कि आप जो भी व्यक्ति, आप एक तो पहली बात पब्लिक से आप मिलिए। हमारे बहुत से यंग ऑफिसर्स हैं जो अब कंप्यूटर से बहुत ज़्यादा, जो कंप्यूटर सैवी हैं वो हैं, तो तो फील्ड में जाने, विजिट करने का, जनता से जो संवाद रहना चाहिए उससे कुछ कतराते हैं। तो मैंने कहा, उनको यही कहा था कि दोनों चीज़ होनी चाहिए। आप टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल पुलिसिंग को बेहतर करने के लिए कीजिए, लेकिन जनता से संवाद रहे कि जनप्रतिनिधि हैं उनसे लगातार इंटरेक्ट करें, स, स, कोई उसमें दूरी नहीं रहनी चाहिए। ये मेरा प्रयास जरूर रहेगा, जो मैं महसूस करता हूं कि कुछ सालों में ये कम हुआ है।
Thank you so much sir बात करने के लिए, एंड ऑल द बेस्ट आपको।
Thank you.